Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 24 सितंबर को दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे, दोनों आर्टिकल द हिंदू से लिए गए। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है India needs a nationalsecurity strategy. इस आर्टिकल में हम मेंस का एक क्वेश्चन तैयार करेंगे। जी एस थ्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बार बार इस पे आपको आर्टिकल्स आ रहे हैं, सो इसका नोट्स अच्छे से तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है professionally indianwomen work the most hours globally. Data based article है, ये भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा जी एस वन सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से। अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपको इसकी pdf चाहिए तो आप हमारा telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिंक आपको नीचे प्रोवाइड की गई होगी। मोर पे क्लिक करेंगे डायरेक्टली लिंक मिल जाएगी, या फिर आप सिंप्लीफाइड सिविल सर्विस सर्च भी कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है India needs a nationalsecurity strategy. Article the Hindu में आया है। G S three external security mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बस इतना जानना ज़रूरी है कि इंडिया ने अभी तक के नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी, अ, नहीं बनाया है, इतना भी काफ़ी हो जाएगा। ये जानकारी आपको होना चाहिए। लगातार नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के ऊपर आर्टिकल्स आ रहे हैं। सो एक मेंस का क्वेश्चन तैयार कर लेंगे। Do you all agree that India needs a nationalsecurity strategy, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। और क्या आ सकता है एक और देख लेते हैं जो ज़्यादा चांसेस हैं जिसके आने के। Examine how India nationalsecurity strategy should address the economic challenges posed by China, economic and security challenges. ठीक, so economic and security challenges posed by China को इंडिया कैसे एड्रेस कर सकता है अपनी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी बना के, इसके बारे में आपको लिखना है। 10 मार्क्स में आपको आ सकता है नेक्स्ट ईयर। ठीक, शुरू कर लेते हैं आर्टिकल। सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। The demand for national security strategy is again under public discussion as a neighbourhood gets into a flux, old enemies muscle up and a new friends are yet to commit themselves. So जो नेशनल सिक्योरिटी की डिमांड है वो एक बार और पब्लिक डिस्कशन में आ चुकी है, क्योंकि हमारे जो नेबरहुड हैं वो, अ, फ्लक्स में है। नेबरहुड की बात करें तो बांग्लादेश केओस, म्यांमार, अ, कूप, नेपाल ऑन एंड ऑफ चलता रहता है, अफगानिस्तान में तालिबान आ चुका है, पाकिस्तान से कोई रिलेशन नहीं है, श्रीलंका से अभी बेहतर रिलेशन है, मालदीव्स के साथ ऑफ वाला चल रहा है, है ना। जब प्रो इंडियन रिजीम आती है तब अच्छे रिलेशन रहते हैं, जब प्रो चाइना रिजीम होती है तब इंडिया और मालदीव्स के रिलेशन ख़राब हो जाते हैं। सो जो हमारा नेबरहुड है उसमें बहुत ज़्यादा केओस है।
जो ओल्ड एनिमी है वो मसल अप कर रहा है। ओल्ड एनिमी मतलब चाइना की बात कर रहे हैं। 1962 में वॉर हुई थी इंडिया चाइना की। सो लगातार जो चाइना है वो अपनी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ और मिलिट्री स्ट्रेंथ को बढ़ाते जा रहा है और इंडिया के जो नए फ्रेंड्स हैं वो अभी भी कमिट नहीं कर रहे हैं। नए फ्रेंड्स की बात कर रहे हैं मतलब वेस्टर्न कंट्रीज़ की यहाँ बात की जा रही है, यूनाइटेड स्टेट्स की बात की जा रही है। सो ये सारी चीज़ें होने के कारण जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी है उसकी डिमांड दोबारा से बढ़ गई है कि इंडिया को नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी फॉर्मुलेट करने की ज़रूरत है। India's economic ambition to be 4 trillion economy is also likely to also face strong headwind as a war in Ukraine and Gaza continue, dragging down global growth. The economy is really key thing to everything else. After all, everyone wants a slice of economic pie from Ministry of Health to Ministry of Defense. That means prioritization within rather scarce resources, and that is the key to national security strategy making. So India 4 trillion economy बनना चाहता है, लेकिन जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है वो इंडिया के अगेंस्ट में है। हेडविंड का मतलब क्या होता है? वो विंड जो इंडिया को स्टॉप कर रही है, आगे से आकर रोक रही है। टेल विंड वो होती है जो इंडिया की ग्रोथ को सपोर्ट कर रही है। सो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट इस समय बहुत ही ख़राब है। यूएस में और यूरोप कंट्री में ग्लोबल स्लो डाउन चल रहा है, यूक्रेन रशिया वॉर चल रही है। सो ओवरऑल जो ग्लोबल ग्रोथ है वो कम हो रही है और ग्लोबल ग्रोथ कम होगी तो इंडिया जो एक्सपोर्ट करता है वो भी कम हो जाएगा और इंडिया को काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकली नुकसान होगा। अगर इंडिया इकोनॉमिक पावर नहीं बनेगा तो ऑब्वियस है कि मिलिट्रीली मिलिट्री पावर भी इंडिया नहीं बन सकता, क्योंकि सब चीज़ में पैसा चाहिए। आज चाइना एक सुपर पावर बन रहा है, अपनी मिलिट्री पावर बन रहा है। कैसे बन रहा है? उसका बजट एलोकेशन मिलिट्री और डिफेंस में कितना ज़्यादा है। जब तक आपके पास पैसा नहीं है आप, आप जो है मिलिट्री पावर बन ही नहीं सकते। इंडिया के पास पैसे हैं, लेकिन इंडिया के पास बहुत ज़्यादा ऐसे एरियाज़ हैं जहां उन पैसों को इंडिया को यूज़ करना है। सो ऑलरेडी हमारी जो प्रायोरिटीज़ है वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है और हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं वो स्कार्स रिसोर्सेज हैं। सबको इकोनॉमिक पाई चाहिए, चाहे मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ हो या फिर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। और इसलिए जो स्कार्स रिसोर्सेज हैं उसको प्रॉपरली यूटिलाइज़ करने के लिए आपको नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत है। सो, पहला जो हमारा पॉइंट रहेगा कि आखिर इंडिया को क्यों, why do we need a nationalsecurity strategy, तो इसमें पहला पॉइंट क्या आ जाएगा कि हमारे पास रिसोर्सेज स्कार्स हैं और बेहतर तरीके से रिसोर्स एलोकेशन करने के लिए हमें नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत है। दूसरा क्या पॉइंट हो सकता है? एक्सटर्नल थ्रेट। भाई एक्सटर्नल थ्रेट तो है ही चाइना से और पाकिस्तान से। पाकिस्तान को तो चलो हम मैनेज कर लेंगे, लेकिन हम चाइना को मैनेज नहीं कर पाएंगे और ये फैक्ट है, है ना।
क्योंकि इकोनॉमिकली चाइना हमसे बहुत ज़्यादा जो है आगे है और ऑब्वियसली डिफेंस में भी इंडिया से कहीं ज़्यादा पावरफुल कंट्री है वो। सो, ये हमें बाय एंड लार्ज मान लेना चाहिए, एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि जो आज के समय में जो चाइना है वो इकोनॉमिकली और डिफेंस में इंडिया से कहीं ज़्यादा आगे है। सो इंडिया के लिए एक्सटर्नल थ्रेट बहुत बड़ा है। नेक्स्ट क्या है? Global instability. Ukraine Russia war चल रही है ऑलरेडी, गाज़ा में कन्फ्लिक्ट चल रहा है, इसराइल पैलेस्टीन इशू चल रहा है। सो ऑलरेडी वर्ल्ड में वॉर चल रही है और चाइना और ताइवान के बीच में भी बहुत ज़्यादा इश्यूज चल रहे हैं। You never know कि कभी भी चाइना जो है ताइवान पर अटैक कर सकता है और क्या पता इंडिया के साथ भी एक फ्रंट खोल ले। हो सकता है कि तिब्बत के थ्रू अरुणाचल प्रदेश में अटैक करे या फिर लद्दाख में अटैक करे। सो इंडिया को प्रिपेयर रहने की ज़रूरत है। सो ग्लोबल इनस्टेबिलिटी चल रही है, उसके कारण जो ग्लोबल ग्रोथ है वो कम हो रही है और उसके कारण इंडिया की जो ग्रोथ है वो कम हो रही है। सो इकोनॉमिक पावर भी इंडिया की लगातार कम हो रही है और उसके कारण वही सेम चीज़ स्कार्स रिसोर्सेज हैं और स्कार्स रिसोर्सेज हैं तो हमें ऑब्वियसली क्या करने की ज़रूरत है, प्रॉपर नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत है और देखने की ज़रूरत है कि कहाँ कौन से रिसोर्सेज को लगाए जाएंगे। थर्ड क्या पॉइंट है, मल्टी अलाइनमेंट स्ट्रेटजी। ठीक, क्यों ज़रूरत है? क्योंकि India multi alignment strategy follow कर रहा है। अब हम लोगों के पास बहुत पैसा तो है नहीं, है ना, हम लोग बहुत बड़ी सुपर पावर तो है नहीं। अब हमें पता है कि एक्सटर्नल थ्रेट है, सो हम लोग क्या कर रहे हैं, फ्रेंड्स बना रहे हैं, who is whoever is capable and willing to provide a possible backup in a crisis, perhaps defence technology. Hence the Quad, Australia, India, Japan and US, which discusses security bilaterally even while grouping backs the freedom of the seas. On the other hand is the BRICS of China-led economic grouping together with Brazil and Russia, because you are not quite sure of putting all your egg in one Western basket. So India की जो स्ट्रेटजी है वो मल्टी अलाइन स्ट्रेटजी रही है। क्यों? क्योंकि अभी इकोनॉमिकली हम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं और डिफेंस में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। सो हमें पार्टनर चाहिए होगा, हमें फ्रेंड चाहिए होगा क्राइसिस के समय में। सो हमने किसके साथ दोस्ती कर ली? वेस्टर्न कंट्री के साथ फ्रेंडशिप कर ली, क्वाड बना लिया और बायलेटरली हम लोग डिस्कस भी करते हैं अपनी डिफेंस नीड को। लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स और वेस्टर्न कंट्री पे कभी ट्रस्ट हम कर नहीं सकते, कभी भी बैक स्टेबिंग कर सकता है। यूनाइटेड स्टेट्स की तो आदत रही है, जहाँ पैसा दिखा वहाँ निकल लेते हैं और कभी भी धोखा दे देते हैं। Russia time and tested friend, वो हमेशा सपोर्ट करता है, नहीं तो वो न्यूट्रल रहता है। यूनाइटेड स्टेट्स का कोई भरोसा नहीं है, क्या पता वॉर हुई चाइना को ही सपोर्ट करते, कोई मतलब भरोसा नहीं किया जा सकता। सो इंडिया क्या कर रहा है, ब्रिक्स में भी है, बैलेंस करने की कोशिश कर रहा है। उसे पता है कि यूनाइटेड स्टेट्स चाइना के साथ वॉर होगी तो नहीं आने वाला है, हमें खुद लड़ना होगा। सो चाइना के साथ भी लगातार एंगेज कर रहा है। ये इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि हम लोग अ, डिफेंस में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, मिलिट्री पावर हमारी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है जो कि मैचअप कर पाए चाइना को, और चाइना पाकिस्तान को साथ में अगर टू फ्रंटल वॉर होती है, इसलिए जो है हमें नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी की ज़रूरत होगी। चीज़ें क्लियर है? सो ये आपका क्या होगा कि हमें क्यों, why do we need a nationalsecurity strategy, ये कुछ तीन चार पॉइंट्स हो जाएँगे। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये नेशनल सिक्योरिटी जो टर्म है इसमें क्या-क्या चीज़ें आ सकती है। बेसिकली ये एक अम्ब्रेला टर्म है और अलग-अलग स्टेट्स के लिए इसकी मीनिंग अलग-अलग हो सकती है। जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स की बात करते हैं, for the United State it one centered around a union of our values and the national interest. That means you can stand up as a most powerful democracy even while supporting a clutch of dictators for economic gain. So अगर यूनाइटेड स्टेट्स की बात करें तो वहाँ की जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी है वो किसके अराउंड सेंटर हो रही है? Union of their values. So union of their values का मतलब क्या है, इस एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल उनकी वैल्यू है डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं, है ना, या फिर ह्यूमन राइट्स को वो लोग बहुत, अ, रिगरसली फॉलो करते हैं। सो उनकी जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी होगी उ-, उसमें ये वैल्यूज़ आपको मिल जाएगी और वो कोशिश करेंगे कि वर्ल्ड में डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल हर जगह इस्टेब्लिश हो सके। लेकिन उसके साथ साथ जो दूसरा टर्म है वो क्या है, नेशनल इंटरेस्ट। इसका मतलब ये है कि वो अपना नेशनल इंटरेस्ट भी फॉलो करेंगे। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि, अ, यूनाइटेड स्टेट्स ये बोल सकता है कि मैं एक ली-, एक सबसे पावरफुल डेमोक्रेटिक कंट्री हूँ और जो डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता है, लेकिन उसके बावजूद भी वो डिक्टेटर्स के साथ पार्टनरशिप कर सकता है फॉर इकोनॉमिक गेन, क्योंकि वो उसका नेशनल इंटरेस्ट है। सो ये जो है, जो हिपोक्रेटिक जो पॉलिसी है वो यूनाइटेड स्टेट्स की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी का बहुत बड़ा पार्ट है, है ना, और ये हमें पहले से ही पता है। इसी तरीके से वो सुपर पावर बना हुआ है। After all, Joe Biden national security strategy mention values 29 times, it center around the need to maintain America leadership role, है ना। तो जो जो बाइडन की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी थी उसमें वैल्यूज़ 29 टाइम्स यूज़ किया गया है, लेकिन अगर आप अगर उसकी बात करें स्ट्रेटजी की तो वो किसके अराउंड सेंटर्ड है कि किस तरीके से अमेरिका की को, अ, टॉप पे रखा जाए, अमेरिका का जो लीडरशिप रोल है वो किस तरीके से होगा और किस तरीके से वर्ल्ड में America as a super power, uh, dominate करे, है ना, अब यू, यूएस की हेजिमनी बनी रहे। सो, अ, यहाँ पर, अ, जो यूनाइटेड स्टेट्स है वो वैल्यूज़ की तो बात करता ही है, लेकिन नेशनल इंटरेस्ट उसके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सो ये सब चीज़ें है ना स्टेटमेंट में दिखाने के लिए अ, अच्छी लगती है, पर नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे इन लोग है ना ह्यूमन राइट वायलेशन जहाँ हो रहा है वहाँ पर अटैक कर दे रहे हैं, और वहाँ पर प्रो यूएस रिजीम इस्टेब्लिश कर रहे हैं ताकि इनका नेशनल इंटरेस्ट सब हो सके। जैसे कि इराक में इन्होंने किया, वियतनाम में इन्होंने किया और ऐसी कई सारी कंट्री है जहाँ पर इनके इंटरवेंशन के कारण आज भी गृह युद्ध चल रहे हैं। ऐसी कई सारी कंट्रीज़ हैं स्पेशली मिडिल ईस्ट की, जहाँ पर आज भी इनस्टेबिलिटी बनी हुई है। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं यूके के लिए। हालाँकि यूके अब वो पावर नहीं रही जिसे नेशनल सिक्योरिटी स्टेटमेंट बनाना भी चाहिए। पहले हुआ करती थी ग्लोबल पावर, लेकिन आज भी यूके अपने आप को ग्लोबल पावर मानती है, जो कि स्ट्रेंज है फॉर मेनी रीजंस, है ना। इनके पास अब कोई पावर नहीं है। सो इन्होंने 2021 में एक नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी स्टेटमेंट या फिर एक डॉक्यूमेंट लेकर आए थे, जिसमें इन्होंने स्ट्रेस दिया था कि जितने भी उनके अलाइज हैं उनके साथ वो साथ में मिलकर काम करेंगे, सो that कि वर्ल्ड में पीस इंश्योर हो सके, है ना। जब अलाइज की अगर कोई बात कर रहा है, इसका मतलब ये समझ लो कि वो काफ़ी ज़्यादा वीक है, है ना। वो सुपर पावर है नहीं, बस नाम का सुपर पावर अपने आप को अभी भी मान रहा है, क्योंकि वह लेगेसी रही है, है ना। ये अपन सुनते थे कि एक समय था जब ब्रिटिश एम्पायर का कभी सूरज अस्त नहीं होता था। सो वो पुराने वाले जो राजा टाइप से रहते हैं ना अपने यहाँ, उसी तरह का इनका अभी रुतबा रह गया है, सिर्फ नाम का रह गया है, पावर इनके पास कुछ भी नहीं है। फ्रांस की बात कर लेते हैं तो प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन ने 2022 में नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी स्टेटमेंट लेकर आए थे, वो भी एक डॉक्यूमेंट लेकर आए थे। उसमें उन्होंने न्यूक्लियर डिटरेंट पर फोकस किया है। न्यूक्लियर डिटरेंट पर फोकस इसलिए किया है क्योंकि यूक्रेन और रशिया के बीच में उस समय वॉर शुरू हो गई थी और ऐसा लग रहा था कि न्यूक्लियर वॉर भी शुरू हो सकती है। सो बेसिकली ये एक पॉलिटिकल कमेंट डॉक्यूमेंट था in a bid for European leadership. So जो फ्रांस है वो अपने आप को यूरोपियन लीडर दिखाने की कोशिश कर रहा था इस पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट से, जिसमें मेन फोकस था कि किस तरीके से न्यूक्लियर डिटरेंट को आ, किया जा सके और न्यूक्लियर वॉर को रोका जा सके। सो, ये अलग-अलग न्यूक्लियर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी हो जाएगी, है ना, जो अलग-अलग कंट्री अपना रही है। There are no two opinions on the fact that India needs a national security strategy that will bring together diverse aspects such as defense, finance, investment, finance, investment, climate change into one coherent whole and then set a direction for the country. So इसमें कोई आ, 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 दो राय नहीं है, किसी भी तरीके से क्लैश ऑफ ओपिनियन नहीं है कि इंडिया को नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी की ज़रूरत है।
और इस स्ट्रेटजी में इंडिया को डिफेंस, फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट और क्लाइमेट चेंज जैसे सारे सब्जेक्ट्स को एक साथ लेकर आना होगा और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में काम करने की ज़रूरत है। क्लाइमेट चेंज क्यों आया है यहाँ पर? क्योंकि क्लाइमेट चेंज के यार बहुत सारे थ्रेट हैं, इंटरनल भी हैं और एक्सटर्नल भी हैं। क्लाइमेट चेंज के कारण वाटर रिसोर्सेज कन्फ्लिक्ट बढ़ गए हैं, ओवरऑल इंडिया की ग्रोथ कम हो जाएगी और अगर ग्रोथ कम होगी तो इंडिया प्रॉपरली जो है इकोनॉमिक पावर नहीं बन पाएगा और मिलिट्री पावर भी नहीं बन पाएगा। इसलिए क्लाइमेट चेंज जैसे सब्जेक्ट को भी इसमें शामिल करने की ज़रूरत है। नाउ अब बात कर लेते हैं कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी में क्या-क्या होना चाहिए इंडिया की, what should be included. So, uh, सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है first, integration of economy and defence. ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों? While it is accepted that the protection of sovereignty and territorial integrity lies at the heart of national security, every finance minister is well aware that a strong economy is also aimed at, at an ability to retain sovereignty in international relation. तो सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि जो प्रोटेक्शन ऑफ सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है वो तो हम नेशनल सिक्योरिटी और डिफेंस के थ्रू ही कर सकते हैं, मिलिट्री के थ्रू ही कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन बिना इकोनॉमिक पावर बने आप मिलिट्री स्ट्रॉन्ग नहीं कर सकते। अगर आपके पास इक्विपमेंट नहीं होंगे तो आपकी आर्मी लड़ेगी कैसे? आप बड़ी आर्मी को कैसे मेंटेन कर पाएंगे अगर आप उन्हें सैलरी नहीं दे पाएंगे? सो ज-, ज-, जितना ज़्यादा पैसा होगा, जितनी स्ट्रॉन्ग इकॉनमी होगी, उतनी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमारी मिलिट्री पावर भी होगी। जो गरीब कंट्री होती है उनके पास, अ, इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मिलिट्री नहीं हो सकती क्योंकि वो मेंटेन नहीं कर सकते। पॉपुलेशन की जो इश्यूज़ हैं, जो जनता की प्रॉब्लम है, वो मेंटेन नहीं किया जा सकता और रिसोर्सेज सारे के सारे, अ, आप डिफेंस में नहीं लगा सकते, जैसे कि इंडिया के साथ नाइनटीन फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में हुआ था। जवाहरलाल नेहरू जी के पास दो चॉइसेस थी कि पैसा जो है ज़्यादा से ज़्यादा डिफेंस में लगाया जाए या फिर जो इतनी बड़ी पॉपुलेशन है जो भुखमरी का शिकार है उनको खाना खिलाने और उन और उनके, अ, बेहतर जीवन के लिए खर्चा किया जाए। सो, अ, उस समय ये चॉइसेस बहुत टफ चॉइस थी और प-, जवाहरलाल नेहरू ने जो जनता है और देश की ग्रोथ है उस पर ज़्यादा फोकस किया और कई बार इसके लिए उन्हें क्रिटिसाइज़ भी किया जाता है क्योंकि 1962 के वॉर के लिए इंडिया बिल्कुल भी तैयार नहीं था। सो गरीब देश जो है कभी भी स्ट्रांग हो ही नहीं सकते, है ना। नॉर्थ कोरिया को अगर हम छोड़ दें, वहाँ पर, अ, वहाँ पर डिक्टेटरशिप है, लेकिन डेमोक्रेटिक कंट्री में ये पॉसिबल नहीं है, जहाँ पर वोटिंग होती है, हर पाँच साल में इलेक्शन होते हैं, वहाँ पर जनरली लोगों के लिए वेलफेयर मेजर्स लेने पड़ते हैं। सो इंटीग्रेट करना होगा सबसे पहले डिफेंस और इकॉनमी को। नेक्स्ट क्या कर सकते हो आप, थ्रेट प्रायोरिटाइजेशन, है ना। हमें पहले देखना पड़ेगा कि भाई थ्रेट कहाँ से आ रहा है। चाइना से बहुत ज़्यादा थ्रेट आ रहा है। इवन चाइना के साथ इंडिया का जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी ऑलमोस्ट 85 बिलियन डॉलर का है। सो इकोनॉमिकली भी हम चाइना को बेनिफिट दे रहे हैं और कल को यही चाइना हम पे अटैक कर सकता है। सो सबसे पहले आपको थ्रेट प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा और उसके बाद आप क्या करोगे, allocation of task to each service and the equipment that it needs to fulfil its mandate. True, the defense budgeting is relatively transparent exercise. However, a strategy will need to decide which equipment or service one has to lean towards and where it falls short. So जो हमारा थ्रेट होगा पहले उसे प्रायोरिटाइज करेंगे। नेक्स्ट हमारा जो टास्क होगा वो होगा कि किस तरीके से हम हर सर्विस को, है ना, जैसे कि आर्मी है, नेवी है, आपके एयरफोर्स है, तो कौन सी सर्विस को कितने इक्विपमेंट की ज़रूरत होगी। फॉर इंस्टेंस, अगर इंडो पैसिफिक हमारी स्ट्रेटजी का इम्पॉर्टेंट पार्ट है तो हमको किस पे फोकस करना पड़ेगा, अपनी सबमरीन को अपग्रेड करने पे फोकस करना पड़ेगा, अपनी शिप बिल्डिंग कैपेसिटी को बढ़ाने पर फोकस करना पड़ेगा। अगर इंडिया की सबमरीन स्ट्रेंथ की बात करें तो वो चाइना से वन फोर्थ है चाइना के कंपैरिजन में। सो हमारा फोकस किस पे होना चाहिए, सबमरीन जो सबमरीन है उसे अपग्रेड करने पर और शिप बिल्डिंग कैपेबिलिटी पे। सो, जो हमारा सेकंड पॉइंट होगा वो होगा स्ट्रेटेजिक रिसोर्स एलोकेशन। सबसे पहले थ्रेट को प्रायोरिटाइज करेंगे और उसके बाद जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं उसे स्ट्रेटेजिकली एलोकेट किया जाएगा, जो यहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। थर्ड क्या पॉइंट है, आ, हमें कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करने की ज़रूरत है, है ना। अब nationalsecurity स्ट्रेटजी बना ली पर इसको हम पब्लिश नहीं कर सकते यार, है ना। यूएस, यूके, फ्रांस ये सब तो पब्लिश कर रहे हैं, चाइना भी कर देता है, लेकिन हम लोग नहीं कर सकते। क्या है, हम लोगों के पास गरीबी बहुत है, इसलिए हम लोग नहीं बता सकते। अगर मान लो आपने इंडो पैसिफिक का बताया कि इंडो पैसिफिक हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और इसलिए हम सबमरीन अपग्रेड कर रहे हैं और हमारे को चाइना का थ्रेट है, तो ये चीज़ आप ओपनली नहीं बता सकते क्योंकि ऑलरेडी ये कंट्रीज़ आपके ऊपर निगाहें बनाई हुई हैं कि आप कर क्या रहे हो, आपकी आपकी प्रिपरेशन कैसी है, आप कितना प्रिपेयर कर रहे हो उनके लिए, उनके अगेंस्ट में।
सो, ये सारा जितना भी आपका नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी का कंटेंट होगा वो कॉन्फिडेंशियली होना चाहिए, उसे बाहर हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Externally, a written national security document would hardly allow dexterous foreign policy flexibility apparent from our careful balancing on Russia, Ukraine and Gaza war, for instance. So, अगर आप एक बार नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट बना लेते हैं तो फिर आपकी जो फॉरेन पॉलिसी होगी वो इधर उधर जाएगी नहीं, है ना। आपने जो नेशनल सिक्योरिटी स्टेटमेंट बना लिया है या नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट बना दिया है, उसी के जो वैल्यूज़ है उसी के अराउंड हमारी फॉरेन पॉलिसी नेविगेट होगी। सो ये एक इंपॉर्टेंट फ़ायदा रहेगा इंडिया को, ऐसा नहीं होगा कि फ्लिप फ्लॉप चल रहा है और एक सर्टेन हमारी फॉरेन पॉलिसी रहेगी। Backing democracy strongly in a written national security document would then be an exercise in hypocrisy. The US can be as hypocritical as it pleases. It is a world power. India is not. So हमें इस तरह का स्टेटमेंट बिल्कुल नहीं डालना है कि हम जो है डेमोक्रेसी को स्ट्रांगली बैक करेंगे, ये सब बिल्कुल लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। म्यांमार की बात करते हैं, यहाँ पर कूप हो गया। अब हम किसके साथ एंगेजमेंट कर रहे हैं? मिलिट्री के साथ एंगेजमेंट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारा नेशनल इंटरेस्ट उसी में है। हम चाहते हैं कि वहाँ पर डेमोक्रेसी दोबारा से रिस्टोर हो जाए, लेकिन हम उसके बाद भी जो मिलिट्री है उसे कंडेम नहीं कर रहे हैं। सो हम लोगों का जो नेशनल इंटरेस्ट है वही जो है हम कर रहे हैं। यूनाइटेड स्टेट्स हिपोक्रिटिकल हो सकता है क्योंकि वो वर्ल्ड पावर है, उसको कोई ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकता ना, लेकिन हम लोग नहीं हैं तो हम लोग हिपोक्रेसी नहीं दिखा सकते और इसलिए इस तरह के स्टेटमेंट हमें बिल्कुल भी इंक्लूड नहीं करना है। सो ये सारी चीज़ें हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट है उसमें होनी चाहिए, इन्वॉल्व होना चाहिए। In sum, national security document is an urgent need. It is not just about defence. Link closely to it are the priority within the economy that will give a direction to industry, to financial institution and all other tentacles that will make up the lifeblood pulsing through the economy. So in sum, अगर हम बात करें तो नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट इंडिया की अर्जेंट नीड है। It is not just about defence, it is more about integration of defence and the economy. That exercise is generally done piecemeal through various annual report and survey. अभी तक के जो इंडिया की सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट जो आते हैं वो पीसमल एक्सरसाइज है ना, कुछ रिपोर्ट्स आ गई, कुछ आपके सर्वेज हो गए, उसके हिसाब से हम स्ट्रेटजी बना लेते हैं, लेकिन एक कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट अभी तक के नहीं बनाया गया है। सो इंडिया को जल्द से जल्द एक बेहतर नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट बनाने की ज़रूरत है। सो हमें जितने भी एनुअल रिपोर्ट्स हैं, सर्वे है, जितनी भी स्ट्रेटजी है, सबको इंटीग्रेट करना है और एक डायरेक्शन सेट करना है कंट्री के लिए to reach where it want to go and fast. ठीक, here is some advice, keep it simple, keep it short, keep it specific and above all keep it well under wraps. Your enemy would be dying to know its content. ठीक, तो ये बेसिकली आपका कंक्लूजन हो जाएगा कि जो आपका डॉक्यूमेंट है वो कैसा होना चाहिए। ठीक है, ये हमारा कंप्लीट आर्टिकल था। होपफुली आपको क्लियर है सारी चीज़ें। सो हमने इस आर्टिकल में क्या-क्या चीज़ें पढ़ी, जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है उसकी हमें ज़रूरत क्यों है, उसके तीन चार पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं और इसके अलावा हमने डिस्कस किया है कि हमारी जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है उसमें क्या-क्या कंटेंट होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें हमें फॉलो करनी, कौन-कौन से प्रिंसिपल फॉलो करने की ज़रूरत है और कौन सी चीज़ें उसमें नहीं होना चाहिए। इसके अलावा हमने यूनाइटेड स्टेट्स की, यूके की और फ्रांस की नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट भी डिस्कस किया है। ये सारी चीज़ें हमारा आर्टिकल, अ, में हमने डिस्कस किया है और होपफुली आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है professional indianwomen work the most hours globally. Article the Hindu में आया है, G S one women issue से रिलेटेड ये आर्टिकल है और डेटा बेस्ड आर्टिकल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये डेटा आपको काम आ सकता है मेंस में स्पेशली। ठीक, बहुत ज़्यादा सुसाइड बढ़ रहे हैं वुमेंस के, उसके पीछे का एक जो कारण है वो वर्क स्ट्रेस भी है। ये क्वेश्चन आपको 2023 मेंस में पूछा जा चुका है कि क्यों वुमेंस के सुसाइड बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें आपको यूज़ करनी है, है ना। आपको कोई स्पेसिफिक एक न्यूज़ बताई जाती है लेकिन एक जनरल क्वेश्चन आता है तो वहाँ पर आपको ये स्पेसिफिक न्यूज़ को यूज़ करना होता है, इस डेटा को यूज़ करना होता है। ऐसे कई सारी चीज़ें मैं आपको पढ़ाऊँगा लेकिन आपको क्वेश्चन एक जनरल क्वेश्चन आएगा, वहाँ पर आपको सारा जितना हमने एक्सप्लेन किया है सारे कई सारी न्यूज़ का कॉम्बिनेशन, वहाँ आपको सारी चीज़ों को यूज़ करते आना चाहिए। एप्लीकेशन बहुत ज़रूरी है इसलिए। ठीक, सो आर्टिकल शुरू कर लेते हैं। The death of Anna Sebastian, a 26-year-old cha-, chartered accountant based in Pune, has led to intense discussion about the workload of professional in India. So 26 साल की, अ, एक सीए थी जो कि, अ, E Y Ernst and Young में काम कर रही थी और इनकी डेथ हो गई। उसके बाद से एक डिबेट शुरू हो गई है कि जो वुमेन प्रोफेशनल्स हैं इंडिया में उनके ऊपर बहुत ज़्यादा वर्कलोड है। डोमेस्टिक वर्क तो उन्हें करना ही पड़ता है और प्रोफेशनली भी उन्हें बहुत ज़्यादा आवर्स काम करना पड़ रहा है। जो उनकी मदर थी उनका ये कहना था कि जो ई वाई है ई वाई जो कंपनी है अर्स्ट एंड यंग, वहाँ पर वो काम कर रही थी और उन्हें बहुत ज़्यादा वर्क असाइन किया जा रहा था। पूरे समय नाइट में वो काम करती थी और नेक्स्ट मॉर्निंग की उनकी डेडलाइन हुआ करती थी। So huge workload, new environment and long hours took a toll on her daughter according to her. So उनके हिसाब से जो वर्क स्ट्रेस है उनके कार उसी के कारण अब जो उनकी डॉटर है उसकी जान चली गई है। सो, यहाँ पर डेटा की बात कर लेते हैं। क्या इंडियन वुमेन्स जो कि सिमिलर तरह की जॉब कर रही है उन्हें बहुत ज़्यादा वर्क करना है, उनके जो वर्किंग आवर्स है वो बहुत ज़्यादा है। ग्लोबली अगर हम देखें तो ये एक फैक्ट है कि इंडियन वुमेन्स बहुत ज़्यादा काम करती हैं, उनके वर्किंग आवर्स बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं। जैसे कि चार्ट वन में शो किया है mean weekly hours that women women work across various job types in 2023। Indian women worker in IT and communication jobs which include IT professional and journalist work 56.5 hours every week in 2023 and the most for any type of job in India. If we considered a work week of 5 days, that amounts to more than 11 hours per day. और अगर हम 6 डे का वर्क वीक लेते हैं तो लगभग 9 और hour of work a day जो है महिलाओं को काम करना पड़ रहा है, जो कि IT में है और जर्नलिज्म में है। सो पर डे 11 घंटे वर्किंग आवर्स होते हैं महिलाओं के, स्पेशली जो आईटी एंड जर्नलिस्ट हैं। इसके अलावा जो कि professional scientific and technical activities में वर्क कर रही हैं उन्हें 53.2 आवर्स अ वीक काम करना पड़ रहा है। जो फीमेल टीचर हैं उन्हें रिलेटिवली कम आ, काम करना पड़ रहा है, उनके जो वर्किंग आवर्स हैं वीक में वो 46 आवर हैं। सो अगर आप देखें तो यहाँ पर जो महिलाएँ हैं है, वर्कलोड है वो बहुत ज़्यादा है, वर्क स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है। अगर हम ग्लोबली कंपेयर करें तो जो डिफरेंट पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड हैं वहाँ पर जो वुमेंस प्रोफेशनल हैं जो कि सेम जॉब कर रही हैं वो इंडियन वुमेन प्रोफेशनल के कंपैरिजन में रिलेटिवली कम जो है काम कर रही है, उनके जो वर्किंग आवर्स हैं वो काफ़ी कम हैं। जैसे कि यहाँ पर ब्रिक्स कंट्री के साथ कंपेयर किया गया है, जो आईटी इंडस्ट्री में या फिर मीडिया में जो वुमेंस काम कर रही हैं उन्हें 56.5 आवर्स पर वीक काम करना पड़ रहा है। वहीं जर्मनी में अगर आप देखो तो 32 घंटे इनका पर वीक वर्किंग आवर्स है, बहुत कम है 32 आवर्स। रशिया में ये सिर्फ 40 आवर्स है। सो इंडिया की वुमेन बहुत ज़्यादा काम कर रही है, उनके वर्किंग आवर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हैं और उसके कारण वर्क स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है और उसके कारण कई बार जो महिलाएं हैं वो सुसाइड कर लेती हैं या फिर उनकी हेल्थ ख़राब होने के कारण उनकी जान को खतरा हो सकता है। सो ये हमारा कंप्लीट आर्टिकल था। होपफुली ये आर्टिकल आपको क्लियर हो गया होगा।